मिस्टर पटेल, नीट का जवाब हमेशा।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम ब्रुनेई से सिंगापुर तक रिश्तों की नई उड़ान में। मैं हूँ निखिल सिंह। तो दो देशों की साथ रिश्तों की नई इबारत लिखी जा रही है। भारत एक नई इबारत लिख रहा है और भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी की सफलता की नई कहानी लिखी जा रही है। बेहद महत्वपूर्ण रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ब्रुनेई और सिंगापुर का दौरा, और इसके साथ ही पीएम मोदी ब्रुनेई और सिंगापुर की तीन दिवसीय सफल यात्रा के बाद भारत के लिए रवाना हो गए हैं। इस यात्रा में जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रुनेई की आजादी के बाद पहले 40 वर्षों में वहाँ की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने हैं, तो सिंगापुर की दो दिवसीय यात्रा न सिर्फ व्यापार और वाणिज्य के लिहाज से बेहद खास रही है, बल्कि सिंगापुर के साथ रिश्तों की नई गर्माहट भी देखने को मिली है। इस विशेष यात्रा की बात करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम में। तो एक एक कर दोनों देशों की बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सिंगापुर की। तो सिंगापुर दौरे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सिंगापुर के पीएम वॉरिंग लॉन ने आज मुलाकात के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में द्विपक्षीय साझेदारी को मजबूत करने के लिए चार समझौता ज्ञापनों यानी कि एमओयू पर हस्ताक्षर किए। दोनों नेताओं ने सिंगापुर शहर में मुलाकात की और अपने द्विपक्षीय संबंधों को व्यापक रणनीतिक साझेदारी के स्तर पर ले जाने की सहमति जताई।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सिंगापुर दौरा, दोनों देशों के संबंधों को मिली और मजबूती, सहयोग के विस्तार के लिए संभावनाओं के नए द्वार खुले। भारत और सिंगापुर के बीच चार एमओयू पर हस्ताक्षर। भारत में व्यापार और निवेश को बढ़ावा देने के लिए बिजनेस लीडर्स के साथ बैठक। पीएम ने सिंगापुर को साझेदार देश के साथ-साथ विकासशील देशों के लिए बताया प्रेरणा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी दो दिवसीय सिंगापुर यात्रा के दूसरे दिन वहां की संसद का दौरा किया, जहां पीएम का औपचारिक स्वागत किया गया। प्रधानमंत्री के साथ विदेश मंत्री और भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार सहित एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल भी था।
प्रधानमंत्री मोदी ने सिंगापुर के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री को बधाई दी और दोनों देशों के बीच निरंतर मजबूत हो रहे संबंधों पर भी चर्चा की। पीएम मोदी ने कहा कि सिंगापुर सिर्फ साझेदार देश नहीं, बल्कि हर विकासशील देश के लिए प्रेरणा है।
सिंगापुर हर विकासशील देश के लिए एक प्रेरणा है। हम भी भारत में अनेकों सिंगापुर बनाना चाहते हैं और मुझे खुशी है कि हम इस दिशा में मिलकर प्रयास कर रहे हैं। हमारे बीच जो मिनिस्टरियल राउंड टेबल बनी है वो एक पाथ ब्रेकिंग मैकेनिज्म है। Skilling, digitalisation, mobility, advance manufacturing जैसे सेमीकंडक्टर और एआई healthcare, सस्टेनेबिलिटी और साइबर सिक्योरिटी जैसे क्षेत्रों में सहयोग की दिशा में ये इनिशिएटिव की पहचान बन गई है।
पीएम मोदी और सिंगापुर के उनके समकक्ष की मौजूदगी में भारत और सिंगापुर के बीच चार एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। जिन सहमति पत्रों पर हस्ताक्षर किए गए उनमें डिजिटल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन, सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम पार्टनरशिप पर समझौता ज्ञापन, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा के क्षेत्र में सहयोग पर समझौता ज्ञापन और शैक्षिक सहयोग और कौशल विकास पर समझौता ज्ञापन शामिल हैं।
Prime Minister also visited AEM, which is a leading Singapore company in the semiconductor space and in electronics. Uh, there, he was briefed about AEM's role in global semiconductor value chain, its operations and plans for India. And given our efforts to develop our own semiconductor ma- manufacturing ecosystem, at the facility, the two prime ministers also interacted with a group of interns, both from India and Singapore, who had undergone skill training as part of bilateral programs. The Indian interns were from the Odisha World Skill Center.
प्रधानमंत्री मोदी ने सिंगापुर के प्रधानमंत्री के साथ बाद में एक सेमीकंडक्टर यूनिट का भी दौरा किया। पीएम मोदी ने वहां पर ओडिशा के विश्व कौशल केंद्र से भारतीय प्रशिक्षुओं के साथ बातचीत भी की।
सिंगापुर और इंडिया दोनों मिल जाए तो वो और भी आगे बहुत ही कुछ हो पाएगा। और सिंगापुर एक ऐसा देश है कि बहुत clean and neat and clean, बहुत कुछ सीखने को मिलता है यहाँ पर रह के।
मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिला था कि स्टूडेंट इंटर्नशिप में आना है इधर सिंगापुर में, इधर विजिट करके इधर सब जानना है कैसे लोग काम करते हैं यहाँ पे, कैसे तरीका होता है। उसके बाद इंडिया जाके ये सब तरीका आजमाना है।
इंडिया एंड सिंगापुर बॉन्डिंग अगर अच्छा रहेगा तो फ्यूचर में उड़ीसा के लिए, इंडिया के लिए बहुत अच्छा होगा।
सेमीकंडक्टर नहीं होगा तो हमारा कुछ काम बन नहीं सकता इलेक्ट्रॉनिक्स में। सो बहुत अच्छा डील है हमारा। हम लोग भी पता चला कि इधर हो के हमारा इंडिया और सिंगापुर के बॉन्डिंग हो सकता है तो अच्छा होगा हमारा स्टूडेंट के लिए। Both country are develop.
प्रधानमंत्री मोदी के दोपहर के भोजन की मेजबानी सिंगापुर के वरिष्ठ मंत्री और पूर्व प्रधानमंत्री ली सीन लुंग ने की। बाद में प्रधानमंत्री ने सिंगापुर के राष्ट्रपति थर्मन शनमुगरत्नम से उनके आधिकारिक आवास पर मुलाकात की। प्रधानमंत्री मोदी के इस दो दिवसीय सिंगापुर दौरे से दोनों देशों के बीच सहयोग में इजाफा तो हुआ ही, साथ ही संभावनाओं के नए द्वार भी खुले हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सिंगापुर दौरे से दोनों देशों के रिश्ते नई ऊंचाई पर तो पहुँचे ही हैं, साथ ही साथ रिश्तों में एक नया अध्याय भी जुड़ गया है। कौशल विकास और सेमीकंडक्टर जैसे अहम क्षेत्रों में सहयोग को लेकर बनी सहमति से दोनों देशों के बीच सहयोग का दायरा और व्यापक हो चला है। कैमरामैन एसपी दुबे के साथ शैलेंद्र मिश्र, DD News, सिंगापुर।
तो सिंगापुर और भारत के बीच जो सहयोग का दायरा है वो और व्यापक हो चला है और किस तरह से ये जो रिश्तों की नई उड़ान है ये लगातार आगे बढ़ रही है भारत और सिंगापुर के बीच में, इस विषय पे हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। भारत सिंगापुर प्रगाढ़ होते संबंध, सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम साझेदारी पर समझौता। दरअसल चार समझौते जिनकी बात कर रहे हैं, भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और सिंगापुर के व्यापार और उद्योग मंत्रालय के बीच में ये समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए। ये सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखला के क्षेत्र में जी टू जी यानी कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट सरकारों के बीच में और बी टू बी यानी कि बिजनेस टू बिजनेस व्यापारियों के बीच में सहयोग की सुविधा को प्रदान करेगा, उसको आगे बढ़ाएगा। भारत और सिंगापुर सेमीकंडक्टर क्लस्टर विकसित करने, सेमीकंडक्टर डिजाइन करने और विनिर्माण क्षेत्र में प्रतिभाओं को बढ़ावा देने में सहयोग करेंगे। तो किस तरह से आपस में क्लस्टर विकसित करेंगे या प्रतिभाओं को बढ़ावा देने के लिए काम करेंगे। इसके साथ ही साथ भारत में निवेश करने की इच्छुक जो सिंगापुर की कंपनियाँ हैं और जो वैश्विक सेमीकंडक्टर मूल्य श्रृंखला का हिस्सा हैं, यानी कि जो वैल्यू चेन्स हैं, वो ऐसी कंपनियों को भारत में प्रश्रय देने के लिए संवाद तंत्र स्थापित करके भारत में उनके निवेश को सुविधाजनक बनाया जाएगा। एक संवाद तंत्र विकसित किया जाएगा ताकि उनका जो निवेश है भारत में उसको सुविधाजनक बनाया जा सके। इसके साथ ही साथ डिजिटल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में जो समझौता हुआ है उसमें भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और सिंगापुर के डिजिटल विकास और सूचना मंत्रालय के बीच में ये समझौता ज्ञापन हुआ है। तो ये दो मंत्रालय के बीच में समझौता ज्ञापन हुआ है। डीआईपी, साइबर सुरक्षा और 5G super computing, quantum computing और एआई के क्षेत्र में घनिष्ठ सहयोग की सुविधा प्रदान की गई है इस समझौते के तहत, ताकि जो ये क्षेत्र है उसमें समझौते को आगे बढ़ाया जा सके। इसके साथ ही साथ डिजिटल डोमेन से संबंधित श्रमिकों के स्किलिंग और रीस्किलिंग के उनके पुनर्कौशल को और बढ़ावा देने के लिए तमाम काम किया जाएगा। जो स्किल डेवलपमेंट का काम है वो उसको बढ़ावा दिया जाएगा सिंगापुर के सहयोग से। इसके साथ ही साथ जो स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में सहयोग हुआ है, जो वो समझौता ज्ञापन है वो भारत के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और सिंगापुर के स्वास्थ्य मंत्रालय के बीच में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं।
ये भी बेहद महत्वपूर्ण है। तो ये समझा जा सकता है कि ये आपसी हित के क्षेत्रों में अनुसंधान और नवाचार पर संयुक्त प्रयासों को सुविधाजनक बनाया जाएगा। तो इस तरह से तमाम क्षेत्रों में कुल मिलाकर जो चार समझौते हुए हैं, चाहे वो सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में हुए हैं, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में खड़े बनाए गए हैं, वो बेहद महत्वपूर्ण हुआ है। और ये सबसे खास इस इस बात को लेकर के भी है कि इन इसके क्षेत्र में जो समझौते हुए हैं, न सिर्फ वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट के बीच में बल्कि बिजनेस टू बिजनेस यानी कि व्यापारियों के बीच में उस व्यापार को सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, उसको और सुगम बनाने के लिए काम किया जाएगा। और उसके साथ ही साथ सबसे विशेष बात यह है कि उसमें जो गवर्नमेंट की भूमिका है वो भी बेहद विशेष महत्व की होगी। तो कुल मिलाकर ये जो सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में समझौता हुआ है और चाहे स्वास्थ्य के क्षेत्र में समझौता हुआ है, जो दूसरे चार समझौते हुए हैं, प्रौद्योगिकी आईटी के क्षेत्र में जो समझौता हुआ है वो बेहद महत्वपूर्ण है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर की प्रमुख कंपनियों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों के साथ बैठक की और इस अवसर पर सिंगापुर के उप प्रधानमंत्री और गृह एवं कानून मामलों के मंत्री भी वहां मौजूद रहे। प्रधानमंत्री ने भारत की आर्थिक प्रगति का जिक्र किया। पीएम ने सिंगापुर की कंपनियों को इस विकास यात्रा का हिस्सा बनने के लिए प्रोत्साहित किया।
दुनिया में फास्टेस्ट गोइंग एविएशन सेक्टर कहीं है तो भारत में है। और हम भी चाहते हैं कि बहुत तेजी से एविएशन के लिए जो जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो एमआरओ की जरूरत है, वो हमारी प्रायोरिटी का भी एक क्षेत्र है। आप आइए, नए एयरपोर्ट के इन्वेस्टमेंट की दृष्टि से आइए, डेस्टिनेशन भी ले जाइए, एक विन विन सिचुएशन बनेगी। एयरपोर्ट का निर्माण भी आप करेंगे, डेस्टिनेशन का अपॉर्चुनिटी भी आपको मिलेगा।
और यूपीआई की सफलता का जिक्र करते, करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि दुनिया में जितना रियल टाइम ट्रांजैक्शन होता है उसका 50 परसेंट अकेले भारत में होता है। पीएम ने जलवायु परिवर्तन की चुनौती से निपटने के लिए भारत द्वारा किए जा रहे ठोस प्रयासों को भी गिनाया। पीएम ने कौशल विकास को बढ़ावा देने की पहल का भी जिक्र किया।
हम बहुत एग्रेसिवली सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में जा रहे हैं। अब तक करीब पांच कंपनियां ऑलरेडी अपना काम शुरू कर चुकी हैं, आगे भी औरों की संभावनाएं हैं और हम पूरी इकोसिस्टम को लाने वाले हैं। हम कोई एक छोटा सा टुकड़ा एक आध हिस्सा करके अटकने वाले नहीं है। भारत के पास टैलेंट है। आज दुनिया में जितने भी चिप्स हैं, अगर उसका राइटिंग का काम है तो सॉफ्टवेयर का काम है, वो सब हिंदुस्तान में हो रहा है। सब बड़ी कंपनियों के रिसर्च यूनिट वहीं पर है। अब हम चाहते हैं कि हम खुद ही यहाँ पर उस दिशा में आगे बढ़े, तो आपके लिए वो भी एक बहुत बड़ा स्कोप है।
और इस पूरे विषय पर प्रधानमंत्री की सिंगापुर और ब्रुनेई की यात्रा की हम बात कर रहे हैं। सिंगापुर की सबसे पहले बात हो रही है। इस यात्रा की बात करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़े हुए हैं। वीना सीकरी जो कि फॉर्मर सीनियर डिप्लोमेट हैं, बहुत स्वागत है मैडम आपका। और साथ ही साथ डॉक्टर अमितेंदु पाटिल पालित जो कि सीनियर रिसर्च फेलो हैं Institute of South Asian Studies National University of Singapore. स्वागत है अमितेंदु सर आपका भी। डॉक्टर अमितेंदु, सबसे पहले आपसे अगर हम समझना चाहें जो प्रधानमंत्री के सिंगापुर यात्रा कैसे समअप करेंगे, क्या टेकअवेज भारत के लिए रहे और इस यात्रा का आकलन अगर आपसे कहा जाए करने के लिए कैसे करेंगे?
Thank you. मैं पहले ये बताना चाहूंगा कि जहां तक इस दौरे का सवाल है, Prime Minister मोदी ने अपना जो थर्ड टर्म है ऑफिस में उसके काफी पहले ही, पहले तीन महीने के अंदर अंदर साउथ ईस्ट एशिया विजिट किया और उसमें ब्रुनाई तो एक पहला विजिट था, लेकिन उसके साथ साथ सिंगापुर, ये उनका सिक्स्थ टाइम वो सिंगापुर आ रहा है। सिंगापुर में हाल ही में एक मेजर चेंज ये हुआ है कि एक नया Prime Minister अभी है सिंगापुर में, तो उसके लिए भी ये Prime Minister की लेवल से इंडियन Prime Minister के साथ ये जो मीटिंग है, ये एक तरह से दोनों में ही एक फर्स्ट ग्रेड का मीटिंग हम कह सकते हैं। और साथ साथ मैं ये भी कहूंगा कि इस बार जो PM Modi आए हुए हैं, एक ऐसा कॉन्टेक्स्ट में आए हैं जिसमें काफी उथल-पुथल हुआ है आने के पहले इंटरनेशनल ऑर्डर में पिछले दो तीन साल में कई जगह पे कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहा है, कई जगह पे कुछ और स्ट्रेटेजिक इश्यूज बाहर उभर के आ रहे हैं, इस बीच में इकोनॉमिक इश्यूज भी कनेक्टेड हुए हैं।
जी।
तो इस विजिट का मैं ये कहूंगा कि पिछले सात दिन के अंदर, पहले हमने देखा था India Singapore ministerial round table हुआ था पिछले हफ्ते में, जहां पे india से चार वरिष्ठ मंत्री आए हुए थे, फिर उनके साथ साथ इनका काउंटर पार्ट्स हुआ था, और अभी PM Modi आए हुए हैं।
नहीं, ब्रेक लेना है, ब्रेक
तो इन सात दिन के अंदर india और सिंगापुर का जो एक पार्टनरशिप है उसमें एक बहुत बड़ा अपग्रेडेशन हुआ है। इसको अभी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कहा जा रहा है।
जी।
इसका मतलब ये हुआ है कि फिलहाल का जो कोऑपरेशन है वो ज्यादातर कई सारे क्षेत्र में था, लेकिन शायद उसमें सबसे ज्यादा इकोनॉमिक सेक्टर में था, लेकिन अभी से आगे चलते हुए जो कोऑपरेशन दिखाई देगा वो सिर्फ इकोनॉमिक्स में नहीं, इकोनॉमिक्स के साथ साथ और भी कई सारे क्षेत्र है जो दो देशों के अंदर म्यूचुअल इंटरेस्ट के हिसाब से जिसको स्ट्रेटेजिक कहा जाएगा, जैसे कि semiconductors, education, health, digital connectivity, इन सब इन दो मुल्कों के लिए स्ट्रेटेजिक इंडस्ट्रीज है जिसमें इनका आगे का इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स जो है, नेशनल सिक्योरिटी का इश्यूज है, वो सब जुड़े हुए हैं।
हम्म
तो इन सारे क्षेत्र में india और सिंगापुर एक दूसरे को स्ट्रेटेजिक पार्टनर मानते हैं। तो वो मेरे ख्याल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है।
जी, निश्चित तौर पर। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हमारे साथ में हमारे संवाददाता शैलेंद्र मिश्रा भी जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र, आपसे अगर हम समझना चाहें किस तरह से गर्मजोशी देखने को मिली आ, आ, सिंगापुर में भारतीय प्रधानमंत्री के लिए, और ख़ास तौर पर जो वहां पर बड़ी संख्या में भारतीय हैं उनका जोश और जज्बा कैसा था, हम चाहेंगे शब्दों में बताएं आप हमको।
देखिए निखिल, जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिंगापुर पहुंचे थे, हमने तस्वीरों में देखा कि उनका किस तरह से होटल पहुंचने पर भारतीय समुदाय के लोगों ने स्वागत किया और लोग बहुत प्रफुल्लित थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में भारत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो दुनिया भर के जो निवेशक हैं वो भारत की तरफ और आकर्षित हो रहे हैं और सिंगापुर भी आप अगर निवेश देखें तो लगातार सिंगापुर से बढ़ रहा है। सबसे महत्वपूर्ण इस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे का अगर आप टेक अवे कहें तो जिस सेमीकंडक्टर की बात हो रही थी, उसके इकोसिस्टम की बात हो रही थी, भारत में कई कंपनियां पहले ही आ चुकी हैं और हम जानते हैं कि सेमीकंडक्टर पार्क बनाने की ओर भारत आगे बढ़ रहा है।
जी। हम्म।
तो अब जो देश के अंदर जो बड़ी कंपनियां हैं, वो सिंगापुर में हो या दुनिया भर में जो कंपनियां हैं, वो अपने विस्तार के तौर पर या विकल्प के तौर पर भारत की तरफ देख रही हैं। और सिंगापुर के पास चूंकि एक विशेषज्ञता है, तकनीक है, कैपिटल है, लेकिन इनके पास अब विस्तार की गुंजाइश नहीं है।
ठीक है,
तो ऐसे में तमाम दुनिया की कंपनियां जो सिंगापुर में काम करती हैं वो भारत को एक विकल्प के तौर पर देख सकती है।
ठीक है, ठीक है, हाँ, ठीक है, ठीक है शैलेंद्र, आप, आपका पॉइंट आ गया।
और जो आज एमओयू हुआ है ये उस दिशा में बहुत महत्वपूर्ण कदम साबित होने जा रहा है, क्योंकि हम एक इकोसिस्टम बना रहे हैं।
दरअसल इसको अभी अमितेंदु जी ने बहुत विस्तार से बताया। मैं आ, एक बात और कहना चाहूंगा, जिस तरह से जितनी शानदार ब्रुनेई की यात्रा रही है उसको भी हमें नहीं भूलना चाहिए। और यहाँ पर वीना सीकरी जी को भी जोड़ना चाहूंगा, जिस तरह से ब्रुनेई में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की 40 वर्षों के बाद यात्रा हुई है, मैडम आप, आप कैसे देखती हैं इस, इस यात्रा को, क्योंकि इसके पहले जो एक, एक किसी भी देश के प्रति देखने का नजरिया होता था उसमें बदलाव आया है। एक्ट ईस्ट पॉलिसी, चाहे वो छोटा देश हो बड़ा देश हो, कितना उसका महत्व है इसका आकलन भी किया जा रहा है, और कितने, कितने, किस तरह से आप ब्रुनेई की यात्रा को अगर देखेंगी, भारत के प्रधानमंत्री का पहले प्रधानमंत्री का किसी, किसी पहले भारतीय प्रधानमंत्री की विजिट कितना महत्वपूर्ण है ये?
मेरा ख्याल है कि ये जो हमारे प्रधानमंत्री जी की यात्रा रही है ब्रुनेई और सिंगापुर, दोनों को इकट्ठा देखना पड़ता है।
जी जी
जरूर आज जैसे आपने कहा कि ब्रुनेई पहली बार प्रधानमंत्री गए हैं और चालीसवें fortieth anniversary of diplomatic relations के अवसर पे गए हैं, पर इसको हमारे एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत देखें तो ये दोनों देश ब्रुनेई और Singapore revival of India Act East policy को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हमारे प्रधानमंत्री जी इस दौरे के दौरान एक्ट ईस्ट पॉलिसी को हम एक्चुअल मेथडोलॉजी और प्रोग्राम दे रहे हैं।
हम्म
अब देखिए, जो प्रधानमंत्री जी जरूर सिंगापुर फिफ्थ या सिक्स टाइम गए हैं, लेकिन इस बार उनकी यात्रा सिंगापुर की है जो छह साल के बाद हुई है। पिछली बार वो 2018 में गए थे, फिर कोविड वगैरह आया था, और जो प्रोग्राम्स इंडिया सिंगापुर और इंडिया के एक्ट ईस्ट पॉलिसी के बनने में जो प्रोग्राम बनने चाहिए थे वो लागू नहीं हो रहे थे, लेकिन अब जो मिनिस्टेरियल मीटिंग हुई है और इसमें जो आज डिसीजंस हुई हैं और सबसे पहले जो हमारा इन्वेस्ट इंडिया का दफ्तर भी सिंगापुर में अब खोला जाएगा, तो हम ये रास्ता दिखा रहे हैं, प्रैक्टिकल मीन्स के साथ रास्ता दिखा रहे हैं कि कैसे इन्वेस्टमेंट सिंगापुर से भारत आ सकता है, कैसे इन्वेस्टमेंट ब्रुनाई से भारत आ सकता है, क्योंकि ब्रुनाई से भी भारत में इन्वेस्टमेंट की बहुत बड़ी संभावना है और जो सेक्टर में इन इस इन्वेस्टमेंट को आना चाहिए उसके लिए भी हम बिल्कुल देख रहे हैं कि लिखा क्या है।
हम्म जी। हम्म। हम्म।
सेमीकंडक्टर का सेक्टर जो है, स्किल डेवलपमेंट का सेक्टर जो है, इनमें सिंगापुर की बहुत अहमियत है और उन्होंने इसके लिए एक बहुत बड़ा प्लान एजुकेशन सेक्टर में, स्किलिंग सेक्टर में और प्रैक्टिकल सेक्टर में बनाया है। और इसके साथ साथ इंडिविजुअल कंपनी जैसे एईएम कंपनी है जो इंटरेस्ट दिखा रहे हैं कि भारत में आना चाहते हैं, उधर भी हमारे प्रधानमंत्री जी गए थे और रास्ता साफ कर रहे हैं कि एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, क्योंकि पहले बहुत सारी बातें होती थी कि हाँ हम जरूर करेंगे और भारत सिंगापुर, भारत ब्रुनाई की रिश्तेदारी बहुत अहम है, लेकिन रास्ता तय नहीं था कि कैसे होगा, क्योंकि कंपनीज भी चाहते हैं कि उनका रास्ता भी साफ हो, बी टू बी जैसे आपने कहा, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट के तहत पे भी और बिजनेस टू बिजनेस तहत पे, दोनों रास्ते साफ होने चाहिए।
जी। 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 हम्म। हाँ।
हमने देखे प्रधानमंत्री जी बैंकर्स के साथ मिले और इंडिविजुअल इंडस्ट्री के साथ मिले और ये new rejuvenation of Bharat Singapore relation जो हुआ है और भारत ब्रुनाई रिलेशन में नए नए रास्ते निकल गए हैं, ये हमारे act east policy India ASEAN relations के लिए बहुत महत्व रखता है।
हम्म। हम्म। जी। ठीक है। जी, निश्चित तौर पर। और आपने जो शब्द यूज किया कि न्यू रिजुविनेशन की जो बात आपने कही वो बेहद महत्वपूर्ण है। और निश्चित तौर पर ये जो दोनों देशों की यात्रा रही है, चाहे ब्रुनेई की बात हो या सिंगापुर की बात हो, रिश्तों की एक नई उड़ान, एक नई गर्माहट हम दोनों देशों के बीच में, दरअसल तीनों देशों के बीच में देख पा रहे हैं और ये बेहद महत्वपूर्ण है। बहुत शुक्रिया एम्बेसडर वीना सीकरी, डॉक्टर अमितेंदु पालित और हमारे संवाददाता शैलेंद्र मिश्रा जुड़े हुए थे। तो ब्रुनेई से सिंगापुर तक सफलता के नए परचम, नए प्रतिमान गढ़ रहा है भारत और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये जो यात्रा रही है वो रिश्तों की एक नई उड़ान लेकर के आई है। इस कार्यक्रम में बस इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस टीएमटी रीबार निर्माण का रियल हीरो।